हेलो दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाया हूं जो Current Affairs से रिलेटेड हैं 04 May. जी हाँ दोस्तों, याद रखें कि Current Affairs आपके आने वाले एग्जाम का बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन रहने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखते रहे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर जरूर करें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। आज का पहला और important question, which state union territory has started a unique oxygen on wheels initiative. आपको बताना है किस रियासत या यूनियन टेरिटरी ने oxygen on wheels initiative start किया है। ऑप्शन आपके पास Jammu and Kashmir, Tamil Nadu, Himachl pradesh या फिर Haryana. दोस्तों आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर टाइप करें। इसका सही आंसर है पार्ट डी Haryana. दोस्तों यहाँ पर ये याद रखें कि Haryana के करनाल डिस्ट्रिक्ट में ये initiative स्टार्ट किया गया जिसमें Medical Oxygen को सप्लाई किया जाएगा गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स और Private Hospitals को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date the World Press Freedom Day is observed. आपको बताना है कब मनाया जाता है World Press Freedom Day. Option है आपके पास फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में या फिर फोर्थ में। शाबाश दोस्तों, अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर टाइप करें। इसका सही आंसर है May थर्ड को मनाया जाता है World Press Freedom Day. दोस्तों यहाँ पर आपको ये भी याद रखना है कि 2021 के लिए World Press Freedom Day का थीम है information is a public good. Next important question अच्छे से याद रखिएगा, which state government has approved the allotment of 140 acres of land to e-commerce major Flipkart for setting up its largest fulfilment centre in Asia. आपको बताना है किस रियासत ने Flipkart को 140 एकर्स लैंड दी है Asia का सबसे बड़ा fulfillment centre बनाने के लिए। ऑप्शन है आपके पास Jammu and Kashmir, Kerala, Bihar या फिर Haryana. शाबाश दोस्तों, आंसर लिखें अपना अपना। इसका सही आंसर है Haryana. नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Defender Europe 21 is a multinational military exercise being held under the leadership of US Army and which organizational group. आपको बताना है डिफेंडर यूरोप 21 ये एक मल्टीनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसको लीड करेंगी यूएस आर्मी के साथ साथ कौन सा दूसरा ऑर्गेनाइजेशनल ग्रुप। ऑप्शन है आपके पास नेटो, यूरोपियन यूनियन, डीआरडीओ या फिर आसियन। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर टाइप करें, बताएं कौन सा दूसरा ग्रुप होगा जो इसको लीड करेगा। इसका सही आंसर है नेटो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the government has targeted production of mustard to around 17 million tons by which period. आपको बताना है हाल ही में गवर्नमेंट ने मस्टर्ड यानी सरसों की प्रोडक्शन 17 मिलियन का टारगेट रखा है। आपको बताना है ये टारगेट गवर्नमेंट ने किस मुद्दत के लिए रखा है, यानी कौन से साल के लिए रखा है। ऑप्शन आपके पास 2025 to 26, 2026 to 27, 2027 to 28 या फिर 2028 टू 29। शाबाश दोस्तों, आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर टाइप करें। इसका सही आंसर है 2025 टू 2026। दोस्तों याद रखें कि सरसों की प्रोडक्शन के लिए यहाँ पर गवर्नमेंट जो है वो 9 मिलियन हेक्टेयर लैंड जो है वो मस्टर्ड की कल्टीवेशन में लाएगी और 17 मिलियन टन्स का जो मस्टर्ड है उसको प्रोड्यूस करने का टारगेट है और ये टारगेट 2025 टू 2026 तक रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been named as the fourth deputy governor of the central bank. आपको बताना है सेंट्रल बैंक का चौथा डेप्यूटी गवर्नर किसको नामजद किया गया है। ऑप्शन है आपके पास आर के चिबर, हसीब द्राबू, तवर्ना रबी या फिर सुरेंद्र कुमार। दोस्तों आंसर लिखें। इसका सही आंसर है Tavarna Rabi. Next question, who won the 2021 Portuguese Grand Prix. आपको बताना है 2021 के लिए पोर्चुगीज ग्रैंड प्रिक्स इनमें से किसने जीता। ऑप्शन हैं Lewis Hamilton, Max Verstappen, Charles Leclerc या फिर वाल्टेरी बोटास। शाबाश दोस्तों, आंसर लिखें। इसका सही आंसर है लेविस हैमिल्टन। दोस्तों यहाँ पर यह याद रखें कि Portuguese Grand Prix Lewis Hamilton ने 2 मई को जीता था और इसको हेल्ड किया गया था अल्गार्वे इंटरनेशनल सर्किट जो कि पुर्तगाल में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sri Lanka allrounder and former कप्तान Thisara Perera has announced his retirement from international cricket on which date. आपको बताना है हाल ही में श्रीलंका के ऑलराउंडर और जो कैप्टन रहे हैं थिसारा परेरा, उसने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का अनाउंसमेंट किया। आपको बताना है कब उन्होंने अनाउंसमेंट किया। ऑप्शन है आपके पास May first, May second, May third या फिर मई फोर्थ। इसका सही आंसर है मई थर्ड को उन्होंने ये अनाउंसमेंट की। दोस्तों यहाँ पर ये याद रखें कि थिसारा परेरा ने इंटरनेशनल क्रिकेट 12 सालों तक खेली। और दोस्तों यहाँ पर यह भी याद रखें कि वर्ल्ड लॉफ्टर डे साल उन्नीस सौ अट्ठानवे से मनाया जा रहा है। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस Current Affairs से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेली वीडियोस अपडेट्स नोटिफिकेशंस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।